आज हम लोग बात करेंगे best 15 websites copyright free images के लिए। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स के रिलेटेड videos बनाता रहता हूँ। आज हम लोग बात करने वाले हैं कॉपीराइट फ्री वेबसाइट्स के बारे में, जहाँ से आप लोग इमेजेस को डाउनलोड कर सकते हो for free for commercial usage, जैसे कि ब्लॉग के ऊपर, YouTube channel के ऊपर, ई कॉमर्स के लिए। सो बेसिकली आपको Royalty free images मिल जाएंगी फॉर फ्री। अब इससे पहले यहाँ पर मैं वेबसाइट्स बताऊं, पहले कुछ यहाँ पे लाइसेंसेज होते हैं, पॉपुलर लाइसेंसेज होते हैं जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो पहले मैं उसको यहाँ पे क्विकली आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। सबसे पहला होता है royalty free. Royalty free images वो इमेजेस नहीं होती हैं जो आपको फ्री में मिलती हैं। Royalty free images वो इमेजेस होती है जिसको आपको अनलॉक करना पड़ता है कुछ पैसे दे करके, उसके बाद आप लोग उसको कमर्शियली यूज कर सकते हो। That is royalty free images. One time payment होती है, उसके बाद आप उस इमेज को जहां यूज करना चाहो कर सकते हो। Second is copyright free images. ये वो इमेजेस होती है जिसको आप लोग फ्री में डाउनलोड करके यूज कर सकते हो कमर्शियल पर्पस के लिए, जैसे कि ब्लॉग्स के ऊपर, YouTube channel के ऊपर। देन यहाँ पर आता है हमारे पास क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस। यहाँ पर कुछ रेस्ट्रिक्शंस लग जाते हैं इमेजेस पर। फॉर एग्जांपल, आप इमेज को डाउनलोड तो कर सकते हो लेकिन मॉडिफाई नहीं कर सकते हो। इमेज को अगर आप लोग कमर्शियल पर्पस के लिए यूज करोगे तो फिर आपको एट्रीब्यूशन देना पड़ेगा। सो क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस के यहाँ पे बहुत सारे और टाइप्स होते हैं, जो इसमें सबसे पॉपुलर होता है वो है सी सी ओ। इसका मतलब ये है कि इमेज यहाँ पे पब्लिक डोमेन पर है, आप लोग उसको डाउनलोड करके कमर्शियली यूज कर सकते हो। और भी इसमें बहुत सारे टाइप्स होते हैं। मैं अपने ब्लॉग का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, अगर आपको लाइसेंसेस के बारे में डिटेल में जानना है तो वो आप लोग जाके वहां पे पढ़ सकते हो। अब यहाँ पर एक और टर्म आता है एट्रीब्यूशन। एट्रीब्यूशन मीन्स कि यहाँ पर कुछ इमेजेस के लिए आपको क्रेडिट देना पड़ सकता है ऑथर को, मीन्स जिसने वो इमेज ली है आपको उसको एक लिंक बैक देना पड़ सकता है, आपको उसको क्रेडिट देना पड़ता है। जैसे हम लोग इंस्टाग्राम पे फोटोज अपलोड करते हैं तो नीचे पिक क्रेडिट्स यूजुअली डालते हैं कि हमारी फोटो किसने खींची है वो। तो उसी तरीके से जो भी आप लोग फोटोज़ को अपने ब्लॉग पे, YouTube channel पे यूज़ करोगे, वहाँ पर आपको क्रेडिट्स देने पड़ सकते हैं उस ऑथर को जिसने वो इमेज ली है, उसको हम लोग कहते हैं एट्रीब्यूशन। अब हम लोग बात करते हैं best copyright free image websites के बारे में। अगर आपको जल्दी लिस्ट देखनी है तो आप लोग नीचे ब्लॉग पे जाके पढ़ सकते हैं, वहाँ पे क्विकली स्किम कर लीजिएगा सारे लिंक्स को। अगर आपको डिटेल में जाना है तो ये वीडियो कंटिन्यू कर लीजिए। तो सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं सबसे मेरी फेवरेट वेबसाइट से, दैट इज़ अनस्प्लैश। यहाँ पर आपको 3 मिलियन प्लस इमेजेस देखने को मिल जाती है एंड इनका कलेक्शन मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। प्लस यहाँ पर आपको फिल्टर के ऑप्शंस भी मिल जाते हैं, जैसे मैं ओरिएंटेशन से फिल्टर कर सकता हूँ, मैं कलर से फिल्टर कर सकता हूँ, मैं देख सकता हूँ रेलिवेंसी या न्यूएस्ट के हिसाब से। तो काफ़ी अच्छा हाई क्वालिटी फोटो कलेक्शन आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। नेक्स्ट वेबसाइट है पिक्साबे। यहाँ पर आपको 2.4 मिलियन प्लस इमेजेस मिल जाती है। यहाँ पर भी जो कलेक्शन रहता है वो काफ़ी अच्छा है। This is another one of my favourite websites. And यहाँ पर भी फिल्टर के आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, images, photos, vector graphic, illustrations, videos भी आपको देखने को मिल जाते हैं। सो दैट्स गुड. ओरिएंटेशन का है, कैटेगरी भी है यहाँ पर, तो फिल्टर का और एक अच्छा ऑप्शन मिल गया। साइज से भी फिल्टर कर सकते हैं एंड देन कलर तो है ही।
Then we have Pexels. Pexels भी यहाँ पर काफ़ी अच्छी इमेजेस हमें प्रोवाइड कर देते हैं। यहाँ पर भी आपको काफ़ी हाई क्वालिटी इमेजेस मिल जाएगी एंड फिल्टर के ऑप्शंस इन्होंने भी ऐड कर दिए हैं। प्लस यहाँ पर वीडियो का जो कलेक्शन है वो भी काफ़ी अच्छा है। Then we have stock snap dot I O, इनका भी कलेक्शन मुझे अच्छा लगा है, इनका भी हाई क्वालिटी कलेक्शन है। इनके पास एक एडवांटेज ये है कि यहाँ पर इन्होंने कस्टमाइज़र भी दिया हुआ है, एक एडिटर भी दिया हुआ है कि आप लोग ऑनलाइन ही फोटोज़ को एडिट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल ये एक फोटो है, जैसे मैं यहाँ पे कस्टमाइज विद द एडिटर पे क्लिक करूँगा तो एक एडिटर खुल जाएगा जहाँ से मैं इसको ऑनलाइन यहाँ पे कस्टमाइज़ कर सकता हूँ। सो ये इनका एडिटर खुल गया है, यहाँ पर मैं इमेज को एडिट कर सकता हूँ, ऑनलाइन ही क्रॉप करना है, फिल्टर करना है, इफेक्ट्स, बॉर्डर, शेडोज, ये कुछ बेसिक सी चीज़ें मैं यहाँ पर कर सकता हूँ। Then we have burst dot Shopify dot com, ये आता है शॉपिफाई की तरफ से। ये मेनली फ्री स्टॉक इमेजेस देता है ई कॉमर्स के लिए। तो क्योंकि शॉपिफाई यहाँ पर ई कॉमर्स के लिए है तो आपको अगर आपका ई कॉमर्स स्टोर वगैरह है तो यहाँ पर आपको एक अच्छा कलेक्शन मिल जाएगा ई कॉमर्स पर्पस के लिए। दूसरे भी हैं यहाँ पर इमेजेस, बट मेनली जो इनका फोकस रहता है वो रहता है ई कॉमर्स की तरफ। Then we have Freepik dot com, this is one of my favourite websites. मैं इसका मैक्सिमम यहाँ पर यूज़ करता हूँ। यहाँ पर आपको इमेजेस, वेक्टर ग्राफिक्स काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं, काफ़ी अच्छा कलेक्शन मिल जाता है। बट प्रॉब्लम यह है कि अगर आपके पास यहाँ पे फ्री अकाउंट है तो आपको एक एट्रीब्यूशन देना पड़ेगा अगर आप लोग यूज़ कर रहे हो तो, और दिन में सिर्फ 10 इमेजेस को ही डाउनलोड कर सकते हो अगर आपके पास फ्री अकाउंट है तो। मेरे पास इसका प्रीमियम अकाउंट है तो मैं 100 इमेजेस तक डाउनलोड कर सकता हूँ और मुझे कोई एट्रीब्यूशन देने की रिक्वायरमेंट भी नहीं रहती है। जो इनका कलेक्शन है वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा है और जो इनका प्रीमियम कलेक्शन है वो भी अच्छा है। जितने भी मेरे थंबनेल्स में आपको इमेजेस, लोगोज, आइकन्स वगैरह दिखते हैं वो सब यहीं से आते हैं फ्री पिक से। अगर आप लोग भी रेगुलर इमेजेस यूज़ करते हो तो आई विल हाईली रिकमेंड कि आप लोग भी इसका प्रीमियम सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। Then we have why not pics. अगर आपको इंडियन फोटोज़ वगैरह चाहिए तो वाई नॉट पिक्स एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। हालांकि ये बहुत रेगुलरली अपडेट नहीं होता है, लेकिन इंडिया के फ्री स्टॉक पिक्चर्स के लिए, copyright free images के लिए वाई नॉट पिक्स एक अच्छा ऑप्शन यहाँ पर हो सकता है। जैसे ये सारी यहाँ पर आपको इंडियन इमेजेस ही देखने को मिलेगी। Then we have food foodies feed dot com. अगर आप लोग फूड इमेजेस वगैरह ढूंढ रहे हो तो यहाँ से आप लोग देख सकते हो इनकी जो नीश है वो फूड ही है, तो फूड के यहाँ पर आपको खूब सारे वेराइटी और इमेजेस वगैरह देखने को मिल जाएंगे एंड काफ़ी प्रोफेशनली शूटेड फोटोज़ हैं ये। इससे पहले मैं अगली वेबसाइट के ऊपर आऊँ, अगर अभी तक का आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप ज़रूर दे दीजिएगा, it really helps me a lot. Then we have Flickr. Flickr पे यहाँ पर आपको यूजर जनरेटेड इमेजेस का एक अच्छा कलेक्शन मिल जाएगा। आपको हर ब्लॉग आर्टिकल के लिए प्रोफेशनल इमेजेस नहीं चाहिए रहती है, कहीं कहीं पर हमें यूजर जनरेटेड इमेजेस चाहिए रहती है कि ऐसा लगे कि वो मोबाइल से क्लिक करी गई हो, ना कि किसी प्रोफेशनल डीएसएलआर कैमरा से कि एकदम पूरा ब्लर इफेक्ट आ रहा है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कुछ रेसिपी वगैरह दे रहा हूँ तो मैं ये नहीं चाहूँगा कि वो एकदम प्रोफेशनल लगे, मैं ऐसा ब्लॉग लिखना चाहूँगा कि ऐसा लगे कि वो मैंने ही लिखा, मैंने वो इमेज खुद ने ली है। तो उस केस में यहाँ पर ऑडियंस के साथ कनेक्शन काफ़ी अच्छा बैठ जाता है जब हम लोग कोई रेगुलर इमेज का यूज़ करें instead of using a professional image. For example यहाँ पे मैं जाता हूँ टी के ऊपर, यहाँ पर आपको बहुत सारे इमेजेस मिल जाएंगी। अब क्या करना है, यहाँ पर आपको एनी लाइसेंस पे क्लिक करना है। इसमें आपको देखना है commercial use allowed. Commercial use allowed पे हम लोग यहाँ पे क्लिक कर देंगे और जितनी भी फोटोज़ इस पे कमर्शियल यूज़ अलाउड होगा वो आप लोग यहाँ से यूज़ कर सकते हो। तो ये सारी जितनी भी इमेजेस हैं ये सब ऐसा ही लग रहा है कि मोबाइल से क्लिक करिए, ऐसा कुछ प्रोफेशनल इमेजेस नहीं है यहाँ पर। सो उसकी भी आपको यहाँ पे रिक्वायरमेंट रहती है कि कभी कभार ऐसा लगना चाहिए कि वो मोबाइल से क्लिक किया गया हो। तो यहाँ से जो भी इमेज है, फॉर एग्जांपल दिस वन, इसको मैं क्लिक करता हूँ एंड इसमें नीचे आपको यहाँ पे लाइसेंस दिख जाएगा, सम राइट्स रिजर्व्ड। इस पर हम लोग क्लिक कर सकते हैं कि ये कौन सी राइट्स इसने रिजर्व करके रखी है। इसको मैं कॉपी कर सकता हूँ, रीडिस्ट्रीब्यूट कर सकता हूँ, अडाप्ट कर सकता हूँ, ये सारी चीज़ें मैं कर सकता हूँ और मुझे यहाँ पर इसका एट्रीब्यूशन भी देना पड़ेगा। फ्लिकर पर यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे यूज़र जनरेटेड इमेजेस मिल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको उसके एट्रीब्यूशंस भी देने पड़ेंगे। Then we have Canva. Canva एक काफ़ी अच्छा ऑनलाइन डिज़ाइन टूल है, इसका रिव्यू मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, वो आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। अब यहाँ पर इनका फोटो कलेक्शन जो है वो भी काफ़ी अच्छा है। Canva dot com slash photos पर आपको इनका फोटो कलेक्शन मिल जाएगा, जहाँ पर फ्री एंड प्रो इमेजेस दोनों देखने को मिल जाएगी। तो अगर आपके पास इनका प्रो प्लान नहीं है तो फ्री प्लान पे भी यहाँ पर आप लोग इमेजेस देख सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे टी सर्च करके देखता हूँ तो ये सारी इमेजेस हैं, फ्री भी है प्रो भी है। फिलहाल हम लोग यहाँ पे फ्री पे चले जाते हैं। तो इनका जो फ्री वाला कलेक्शन है वो भी काफ़ी अच्छा है। किसी ने सोचा भी नहीं होगा कि कैनवा का यहाँ पर इमेज कलेक्शन भी इतना अच्छा है। तो आप लोग इसको डाउनलोड नहीं कर सकते हो, लेकिन इसको यूज़ इन अ डिज़ाइन करके देन डाउनलोड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं यूज़ इन अ डिज़ाइन करके इसका कुछ साइज़ ले लेता हूँ एंड देन जो यहाँ पर मेरी इमेज बन जाएगी, फिर अब मैं आप यहाँ से इसको डाउनलोड कर सकता हूँ। तो डायरेक्टली डाउनलोड नहीं कर सकते हो, लेकिन डिज़ाइन में यूज़ करके आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हो। Then we have Crello. Crello is now acquired by Vista Create. अब यहाँ पर भी आप लोग फोटोज़, videos, vectors, टेम्पलेट्स को डाउनलोड कर सकते हो। क्रेलो भी एक ऑनलाइन डिज़ाइन टूल है, जैसे कि कैनवा है। तो यहाँ पर भी मैं टी सर्च करता हूँ, देखते हैं हमें क्या इमेजेस मिलती है। तो ये कुछ इमेजेस है, इसमें से कुछ ये जो स्टार वाली है ये प्रो इमेजेस हैं, बाकी ये वाली जो इमेज है ये फ्री है। तो लेट्स डाउनलोड। अब यहाँ से आप लोग इमेज को डाउनलोड कर सकते हो, लेकिन आपको एट्रीब्यूशन यहाँ पर देना पड़ेगा। Then we have Reshot dot com. अगर यहाँ पर आपको फ्री आइकन्स चाहिए तो ये काफ़ी अच्छी वेबसाइट है रीशॉट। यहाँ पर आपको एट्रीब्यूशन भी नहीं देना पड़ता है। मुझे काफ़ी पसंद आई है ये। तो अगर मैं कोई ऐप बना रहा हूँ जहाँ पे मुझे आइकन्स की रिक्वायरमेंट है, फॉर फॉर एग्जांपल मुझे मनी का कोई आइकन चाहिए, तो यहाँ से जितने भी आइकन्स हैं मैं इसको फ्री में यूज़ कर सकता हूँ बिना कोई एट्रीब्यूशन दिए हुए। और इनका जो आइकन कलेक्शन है वो काफ़ी अच्छा है, one of the best. Free में आपको इतने अच्छे आइकन्स शायद ही किसी दूसरी वेबसाइट पे देखने को मिलेंगे। शेयर बटन चाहिए मुझे, शेयर का आइकन चाहिए, तो ये जो शेयर के यहाँ पे आइकन्स है वो काफ़ी अच्छे हैं, इंटरेस्टिंग है, कलरफुल है, वेक्टर ग्राफिक्स भी आपको मिल जाते हैं। So it's definitely one of the best websites when it comes to icons and illustrations. उसके बाद यहाँ पर हमारे पास है पिक विजार्ड। पिक विजार्ड भी अच्छी वेबसाइट है, इनका कलेक्शन अच्छा है, लेकिन बीच बीच में इनके प्रीमियम फोटोज़ आ जाते हैं, तो सॉर्ट करने में थोड़ा यहाँ पे प्रॉब्लम जाती है। जैसे ये वाला प्रीमियम है, फिर जब हम लोग नीचे जाएंगे तो बीच में यहाँ पर एक प्रीमियम मिल जाएगा। तो सॉर्ट करने में बस थोड़ी प्रॉब्लम जाती है इसके यूज़र इंटरफेस में, लेकिन इनका भी आपको थोड़ा एक यूनिक कलेक्शन देखने को मिल जाता है। Then we have Picjumbo. Picjumbo is a decent website, इनका भी कलेक्शन ठीक ठाक है। और इसमें जो मुझे एक प्रॉब्लम लगती है कि ये बहुत पुश करते हैं इनका प्रीमियम प्लान लेने के लिए। तो अगर आपको पहले वाली किसी वेबसाइट्स में से आपकी इमेजेस नहीं मिल रही है तो फिर आप लोग पिक जंबो की तरफ देख सकते हो। Then we have Gratistography, ये भी एक डिसेंट वेबसाइट है, इनका कलेक्शन बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, बट अगर आपको पहले वाली वेबसाइट्स में से कुछ अगर अच्छी इमेजेस नहीं मिल रही है तो फिर आप लोग इसकी तरफ देख सकते हो ग्रेटिस्टोग्राफी। और इनके एड्स भी मुझे, जो इनका यूज़र इंटरफेस है वो मुझे कुछ खास पसंद नहीं आया। काफ़ी सारे एड्स हैं ऊपर नीचे साइड में, मुझे ग्रेटिस्टोग्राफी इतनी पसंद नहीं है, ये एड ज़्यादा है, कंटेंट कम है। सो ये थी कुछ वेबसाइट्स जहाँ से आप लोग फ्री कॉपीराइटेड इमेजेस को डाउनलोड कर सकते हो, उसको यूज़ कर सकते हो ब्लॉग पे, YouTube पे, कमर्शियल यूज़ के लिए उसको फ्रीली यूज़ कर सकते हो आप लोग। कहीं कहीं पे आपको एट्रीब्यूशन देना पड़ेगा तो एक बार उसका लाइसेंस ज़रूर पढ़ लीजिएगा। और मैं पर्सनली यहाँ पे जो वेबसाइट्स का यूज़ करता हूँ वो है फ्री पिक और एनवाटो एलिमेंट्स, दोनों का प्रीमियम सब्सक्रिप्शन है मेरे पास। एनवाटो एलिमेंट्स का मैंने रिव्यू भी किया था, वो भी आपको आई बटन पे मिल जाएगा। और अगर आपको और ऐसी फ्री वेबसाइट जाननी है तो आप लोग ब्लॉग जाके पढ़ सकते हैं मेरा। यहाँ पे मैंने 15 वेबसाइट मेंशन करी है, वहाँ पर आपको 17 या 18 वेबसाइट्स मिल जाएंगी। और अगर आपको पता है कोई नई वेबसाइट्स तो do let me know in the comment section below. So that is it for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इंटरेस्टिंग videos के लिए। And I will see you guys in the next one. Good bye.